हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज फिर मैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। दोस्तों आज मैं आपको जो पौधा दिखाने जा रहा हूं, ये पौधा जो है ये गनेरी का पौधा है। गनेरी, हाँ दोस्तों, ये बहुत ही गुणों से परिपूर्ण है। आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। इसका ये फल होता है और ये फूल देख लीजिए, बहुत ही मनमोहक इसके फूल होते हैं और ये फल इसका बहुत ही अच्छा होता है। फल जो आप देखेंगे, कहते हैं कि जो फल यदि पक जाए और खाने में कुछ लोग मीठा कहते हैं, लेकिन मैं नहीं जानता, मैंने नहीं इसको खाया है कभी, इसलिए मैं आपको इसके बारे में बात नहीं करूँगा। हाँ दोस्तों, इसके जो यूज़ हैं उनका ज़रूर मैं प्रयोग बताऊंगा आपको, क्योंकि मैंने खुद इसको जो है बहुत सारा यूज़ किया हुआ है और आगे भी यूज़ करते रहेंगे। क्योंकि दोस्तों देखने में तो आप देखेंगे कि कितना मनमोहक पौधा है, बहुत ही ज़्यादा, और इसके औषधीय गुण जानेंगे तो आप बहुत ही ज़्यादा हैरान रह जाएंगे। हाँ दोस्तों, पहचान कर लीजिए इसकी, आपको ये सड़कों के किनारे जो है आसानी से मिल जाएगा पौधा। आप देखेंगे सड़कों के किनारे ये पौधा जो है आपको आसानी से मिल जाएगा। इस पौधे के चलिए मैं आपको जो है गुण बताना हूँ, यानी औषधीय गुण इसमें क्या क्या हैं। सबसे जो इसका औषधीय गुण है दोस्तों, मच्छरों के लिए ये उनका काल साबित होता है, क्योंकि इसकी गंध बहुत तेज़ होती है। यदि आप हाथ से इसकी पत्तियों को मसलेंगे और फिर जो है आप सूंघ के देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसकी गंध जो होती है वो बहुत तेज़ होती है। इसलिए मच्छरों के लिए जो मच्छर होते हैं आपके पशुओं के या आपके मच्छर लगते हैं, उनको, उनके लिए आपने इसके पत्तों को ले आए और आग में जला दें, अपने कमरे में जला कर रख दें, और जो है आप देखेंगे कि पूरी तरह से आपके मच्छरों को कमरे से बाहर भगा देगा। और यदि आपके पशुओं को मच्छर लगते हैं गर्मियों में, जैसे मच्छरों का समय आ गया है, तो आप क्या करेंगे, उपले जब पीछे भैंसों के पीछे अपने पशुओं के पीछे उपले बाल कर रखते हैं तो उसके ऊपर जो है इसके पत्ते थोड़े रख दीजिए, आप देखेंगे कि मच्छर जो है वहाँ से भागते हुए नज़र आएंगे। दोस्तों आप जो है इसके कांटे देख लीजिए, इसको जो है कोई भी पशु नहीं खाता है, क्योंकि एक तो इसकी गंध तेज़ होती है और एक इसके जो है पूरे ही डंडल पे, पूरी टहनियों पे छोटे छोटे कांटे होते हैं और वो बहुत तेज़ होते हैं, जिससे कि जो है कोई भी पशु जो है इसको मुंह नहीं लगाता। बहुत सारे लोग जो है इसको यदि खेतों के चारों तरफ, जिनको जो है पशुओं खतरा रहता है, चारों तरफ जो है बाड़ का काम भी करता है। यदि आप इसकी बाड़ बनाते हैं तो उसके लिए भी यह बहुत बढ़िया काम करेगा। और यदि दोस्तों मच्छरों के लिए तो आपने समझ लिया कि मच्छरों को जो है ये काल साबित होता है। और यदि आपके जो है सिर में सिर में यदि जूँ आपके कहीं देखते हैं कि पहले जो औरतें होती थी वो एक दूसरे के जो है सिरों की जूँ देखती रहती थी, लेकिन आज का समय जो है बदल रहा है। आज के समय में कोई भी जो है औरत एक दूसरे के पास गप्पे मारने के लिए बैठ जाती हैं, लेकिन इस तरीके से नहीं कोई भी किसी के सिर में जूँ वगैरह देखती। तो आप जो है इस पौधे के पत्तों को पीसकर उसकी चटनी जो है नहाने से या सिर धोने से 10-15 मिनट पहले लगा लें। हफ्ते में दो बार लगाएं और दो चार बार लगाने से ही आपके जो है जो है बिल्कुल समाप्त हो जाएंगी, बिल्कुल बिल्कुल। दोस्तों आप जो है यदि आपके खारिश होती है या कहीं पे आपके जख्म बना हुआ है या कोई आपके से घाव हो जाता है या कोई दाग वगैरह फुंसियाँ वगैरह निकल जाती हैं, जिसे कि कहते हैं कि ये जो है फोड़ा फुंसी हो गया है, तो उसके लिए भी आपको देखेंगे कि ये रामबाण का काम करेगा। यदि आप जो है इसको, ये इसके फूल पत्तियाँ, फूल तो इसके देखने में बहुत ही शानदार है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा शानदार, और उसको जो है आप लगा लेंगे और आप देखेंगे कि आपको जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है दोस्तों, इसका बहुत ज़्यादा। आप इसको यूज़ करें और हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका जो है इस प्रकार से यूज़ करने पर इसमें क्या फ़ायदा मिला है, क्या फ़ायदा नहीं मिला है। दोस्तों आप इसको जो है ज़रूर प्रयोग करें। और आपके लिए मैं बता दूं, सिर के लिए यदि आप डैंड्रफ वगैरह के लिए भी आप इसे यूज़ करेंगे और आपके बाल झड़ते हैं, क्योंकि सिर में जो डैंड्रफ हो जाता है उसकी वजह से बालों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं, ये भी एक तरीके की एलर्जी की बीमारी होती है और उससे जो है आप इसको बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप सबका वीडियो देखने के लिए मैं धन्यवाद करता हूँ, मुझे कीमती समय देने के लिए मैं आप सबका धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।